हेलो दोस्तों, welcome to Sleepy.Classes। दोस्तों आज हम टॉपिक पढ़ेंगे Asymmetric Organocatalysis। अब ये इसके अंदर Nobel Prize मिला है रिसेंटली, तो ये टॉपिक हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एज you know UPSC के अंदर सीधा टेक्नोलॉजी के ऊपर क्वेश्चन पूछे जाते हैं और अच्छे खासे क्वेश्चन आते हैं, तो यहाँ पे इस टेक्नोलॉजी को हम समझने की कोशिश करेंगे। ये अवार्ड दिया गया रिसेंटली बेंजामिन को एंड डेविड डब्ल्यू सी मैकमिलन को, ठीक है। अब दिया क्यों गया? Asymmetric Organocatalysis का बेनिफिट क्या है? ये नेचुरली ड्राइव्ड केमिकल्स हैं जो कैटालाइसिस करते हैं, ठीक है, जो स्पीड अप करते हैं रिएक्शंस को, और यहाँ पे इनका पोल्यूशन भी नहीं है, एनवायरमेंटल पोल्यूशन भी नहीं है, और ये डिज़ायर रिजल्ट ले आते हैं। लेकिन अब आपके मन में ये सारे क्वेश्चन आते हैं कि कैसे, मतलब ये चीज़ें होती कैसे हैं, तो इसको हम डिस्कस करेंगे आज इसी लेक्चर के अंदर। यहाँ पे मैं आपको एक बात बता दूँ, हमारी बॉडी के अंदर एंजाइम है, बहुत सारे कैटालिस्ट की तरह एक्ट करते हैं, बॉडी की बहुत सी रिएक्शन को स्पीड अप करते हैं। कि मतलब हमारा जो यूरिन फॉर्मेशन है, अगर ये बिना कैटालिसिस के हो और यहाँ पे स्पीड अप ना हो तो पता नहीं कितना टाइम लग जाए इसको, ठीक है। तो बॉडी के अंदर फंक्शन, इसके अलावा जो बहुत सारी अगर आप देखोगे फार्मास्यूटिकल कंपनीज हैं, उनके अंदर जो बहुत सी रिएक्शंस होती हैं उसको स्पीड अप किया जाता है, अदरवाइज़ बहुत टाइम लग जाएगा, ठीक है। आपके जो फर्टिलाइज़र है वो भी नहीं बन पाएगा अगर आप उसके अंदर कैटलिस्ट नहीं डालोगे, बहुत टाइम लगेगा। तो ये सारी चीज़ों को अगर हम देखें कैटलिस्ट की बहुत ज़रूरत है। तो पहले बेसिक पढ़ते हैं जो आपकी एनसीईआरटी के अंदर भी दिया हुआ है, कैटलिस्ट क्या होता है। कैटलिस्ट बेसिकली एक वो चीज़ होती है, वो केमिकल होता है जो एक रिएक्शन के अंदर आता है और रिएक्शन को स्पीड अप कर देता है, ठीक है दोस्तों। लेकिन इसके कुछ फीचर हैं जो हमने ध्यान रखने हैं प्री के लिए। अब जब कैटलिस्ट जब अटैच होता है, ठीक है, let us suppose A plus B है, है ना, मैंने प्रोडक्ट बनाया सी, यहाँ पे इसको let us suppose दो साल लग गए पूरी रिएक्शन को। अब मैंने क्या किया, यहाँ पे कोई जी नाम का, ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे मैंने कोई जी नाम का कैटलिस्ट डाल दिया। अब इसी रिएक्शन को लग रहे हैं दो घंटे, तो it means कि कैटलिस्ट बहुत ज़्यादा स्पीड अप रिएक्शन करता है। अब ये करता कैसे, इसको हम डिस्कस करते हैं, लेकिन इससे पहले फीचर। पहली बात है कैटलिस्ट जो है, क्या वो जैसे रिएक्टेंट है जो सबस्ट्रेट है उसके साथ एक्ट कर गया, उसके साथ अटैच हो गया, तो उसके बाद क्या होगा कि वो डिस्ट्रॉय हो जाएगा? ऐसा कुछ नहीं है। ना ही वो कंज्यूम होता है, ना ही वो रिएक्शन को इनिशिएट करता है, रिएक्शन को फास्ट करता है, ठीक है दोस्तों। और इसके अलावा जो एट द एंड आप कैटलिस्ट को रीजनरेट भी कर सकते हो, ठीक है। ये कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं कैटलिस्ट की। कैटलिस्ट के अंदर होता क्या है, जैसे मान लीजिए <coughs> एक बैरियर होता है, कोई भी रिएक्शन है, ठीक है जी। अब रिएक्शन को जो प्रोडक्ट के अंदर, ठीक है जी, यहाँ पे प्रोडक्ट है अपना, ये रिएक्टेंट्स हैं, इनको प्रोडक्ट के अंदर कन्वर्ट होने के लिए कुछ बैरियर जो है, कुछ एनर्जी चाहिए, ठीक है, एक्टिवेशन एनर्जी चाहिए। जब ये उसको क्रॉस करते हैं तो प्रोडक्ट के अंदर कन्वर्ट होते हैं। अब यहाँ पे ये नॉर्मल है, ये वाला जो ब्लू कलर का आपको दिख रहा है, यहाँ पे आप देखोगे एक्टिवेशन एनर्जी बहुत ज़्यादा है, ठीक है, रिएक्शन को होने के लिए। कैटलिस्ट क्या करता है, इसी एक्टिवेशन एनर्जी को लो कर देता है। तो अब यहाँ पे जो रेड कलर का आपको दिख रहा है, यहाँ पे ये कैटालाइज रिएक्शन है, और जैसे इसकी एक्टिवेशन एनर्जी लो हुई या नंबर ऑफ सिंपल भाषा में बैरियर्स जितने कम हुए तो ये रिएक्शन जल्दी हो जाती है। ये है मेजर मैकेनिज्म इसका मेन। इसके अलावा बॉडी के अंदर जो एंजाइम है वो भी एक बायोलॉजिकल कैटालिस्ट है हमारी बॉडी के अंदर, अदरवाइज तो हो ही ना। इसका भी थोड़ा सा प्रोसीजर देख लेते हैं। ये दोस्तों एंजाइम है, ठीक है जी। अब इसकी ये शेप बनी हुई है, ये सबस्ट्रेट है, मतलब रिएक्टेंट है जो रिएक्ट करेगा। ये इसकी जो साइड्स के ऊपर अटैच होता है, <coughs> थोड़ी बहुत मॉडिफिकेशन होती रहती है एंजाइम के अंदर, खुद अपने आप को मॉडिफाई करता है, उसके बाद जो प्रोडक्ट बना के निकाल देता है। तो यहाँ पे सबस्ट्रेट देखें, ये एंजाइम है जिसको मैंने कैटलिस्ट यूज़ किया है, यहाँ पे कम्प्लेक्स है और ये प्रोडक्ट बना। यहाँ पे ऐसा नहीं कि सीधा प्रोडक्ट बन जाता है, बीच में इंटरमीडिएटरी स्टेट्स आती हैं, ठीक है, बहुत सारी स्टेजेस आती हैं इंटरमीडिएरी। अगर तो कैटलिस्ट क्या करता है, इनको जैसे let us suppose दस आ रही थी नॉर्मल, तो कैटलिस्ट इसको पाँच कर देता है, तो उसको भी कम करता है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे हमने एंजाइम भी एज ए कैटलिस्ट देखा। अब एक और थोड़ा सा इसको क्लासीफाई करते हैं। कैटलिस्ट दो तरह के हो सकते हैं, ऑल्दो जो मेजर हमारी डेफिनेशन भी है वो अकॉर्डिंग टू पॉजिटिव कैटलिस्ट है। पॉजिटिव का मतलब है जो स्पीड अप करता है रिएक्शन को, ठीक है। जैसे मान लीजिए हैबर प्रोसेस है, मुझे फर्टिलाइजर कुछ बनाना है, अमोनिया बनाना है, तो इंडस्ट्री के अंदर क्या करते हैं वो नाइट्रोजन एयर से लेते हैं, हाइड्रोजन नेचुरल गैस से लेते हैं। इन दोनों को हाई टेम्परेचर के ऊपर रखते हैं, हाई प्रेशर के ऊपर आयरन जो है एज ए कैटलिस्ट यूज़ करते हैं और उसको अमोनिया बनाते हैं। अगर ये ना हो तो बहुत टाइम लग जाएगा अमोनिया। अब यहाँ पे जब कैटलिस्ट है तो लोअर अमाउंट अगर जब नाइट्रोजन भी रहती है तब भी यहाँ पे हमारा अमोनिया बन जाता है। दूसरा है नेगेटिव। नेगेटिव मतलब जो स्पीड की रिएक्शन को कम करता है, ठीक है दोस्तों। अब ये क्या करता है, यहाँ पे क्या था, जब स्पीड अप करता था जो एक्टिवेशन एनर्जी है उसको लो डाउन करता था, मतलब एक्टिवेशन जो बैरियर थे उनको लो डाउन करता था। ये क्या करेगा, हाई करेगा। भाई ऐसा भी हमें चाहिए, बिल्कुल चाहिए दोस्तों। वार्निशर वगैरह जहाँ पे हाइड्रोजन परऑक्साइड हम यूज़ करते हैं, हाइड्रोजन परऑक्साइड बहुत जल्दी आपका वाटर के अंदर कन्वर्ट हो जाता है, लेकिन हमें ये वाटर के अंदर कन्वर्ट नहीं करना, इसको रोकना है। तो इसके लिए एसिड एनिलाइड जो है इसको हम यूज़ करते हैं। ये क्या करता है कि हाइड्रोजन परऑक्साइड को वो इसके अंदर कन्वर्ट नहीं होने देता। It means कि ये बैरियर एज ए बैरियर हम इसको यूज़ कर रहे हैं। अगर यहाँ पे थोड़ा सा डिटेल में वैसे जाने की ज़रूरत नहीं है, एक्टिवेशन एनर्जी जो है, ठीक है, अगर एसिड एनिलाइड है, ठीक है, इसकी प्रेजेंस में जो एक्टिवेशन एनर्जी है ये वाली है ना जो हमने पढ़ी अभी, ये कितनी है, एक सौ बारह किलो जूल पर मोल मॉलिक्यूल, ठीक है। लेकिन जो इसके बिना अगर मान लीजिए इसको मैं नहीं यूज़ करता तो फिर 86, it means के इसको अगर नहीं यूज़ करते तो लोअर है तो रिएक्शन जल्दी हो जाएगी, लेकिन जब इसको यूज़ करते तो एक्टिवेशन एनर्जी जो हाई हो जाती है, it means कि ये एक बैरियर की तरह एक्ट करता है। सो I hope कि जो हमारे ये कैटलिस्ट है इसके बारे में आप समझ गए। अब नेक्स्ट स्टेप चलते हैं कि भाई कैटलिस्ट हमारे पास कितने टाइप के और इशू क्या है, भाई Nobel Prize क्यों दिया गया, कुछ इसके अंदर उन्होंने ऐसा क्या खास ढूंढा, उसके बारे में बात करते हैं। 2000 तक दो काइंड के केमिकल थे हमारे पास। एक तो मेटल हम यूज़ करते थे, जैसे हमने आयरन वगैरह या कुछ ऐसे इसकी बात की मैंने, है ना।
अलग अलग मेटल वगैरह काफ़ी यूज़ होते हैं कैटलिस्ट के अंदर, लेकिन मेटल जो है मोस्टली हैवी मेटल रहते हैं और वो बाद में डिग्रेड नहीं होते, एनवायरनमेंट को पोल्यूशन करते हैं, ये सारी दिक्कत वहाँ पे है। दूसरे टाइप के हमारे पास एंजाइम है जो हमने अभी रिसेंटली इसी लेक्चर के अंदर पढ़े हैं। एंजाइम ये है जो हमारी बॉडी के अंदर ज़्यादा एक्ट करते हैं, एनवायरनमेंट के अंदर बहुत ही कम इतने अच्छे एक्ट नहीं करते। It means कि ये दोनों जो है, जो कैटलिस्ट है, ये प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं। तो हमें कुछ ऐसा चाहिए जो एनवायरनमेंट फ्रेंडली हो, क्योंकि बहुत इंडस्ट्री के अंदर इतना यूज़ हो रहा है, है ना, तो आप मेटल तो इतना यूज़ नहीं कर सकते, पोल्यूशन बहुत रहेगा। तो हमें ऑर्गेन, ठीक है, ऑर्गेनिक कुछ ऐसा कुछ चाहिए। तो इसके लिए ऑर्गेनो कैटलिस्ट हमने बनाए। ऑर्गेनो कैटलिस्ट जो थे ये बेसिकली जैसे हमारी बॉडी के अंदर है बहुत सारे, यहाँ पे कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन वगैरह कुछ यूज़ होता है, इनका कॉम्बिनेशन, ठीक है, तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से ये नाम रिलेटेड है। तो ऑर्गेनो कैटलिस्ट हम लेके आए, लेकिन ऑर्गेनो कैटलिस्ट के अंदर भी हमारे कुछ दिक्कत आने लगी। अब ऐसा होता क्यों, दिक्कत क्या थी? यहाँ पे अगर आप देखोगे कि मान लीजिए कोई रिएक्शन है, ठीक है, let suppose A plus B कोई रिजल्ट बना रहा है, रिजल्ट बना रहा है सी। अब सी भी ये दो टाइप के बनाता है, सी पॉजिटिव सी नेगेटिव, ठीक है, मतलब राइट हैंड लेफ्ट हैंडेड जो सी दो बनाता है। हमें चाहिए, let us suppose मुझे चाहिए भाई कि ये सिर्फ पॉजिटिव सी, ठीक है, लेकिन नेगेटिव भी बना रहा है, तो हो सकता है बॉडी के अंदर दोनों गए तो हमारी बॉडी तो दोनों परसीव करेगी। जैसे मान लीजिए मैं कोई मेडिसिन बना रहा हूँ, मुझे ये पॉजिटिव वाला सी चाहिए, इसका जो रिएक्शन है वही चाहिए, लेकिन दोनों यहाँ पे तो दोनों क्रिएट हो रहे हैं, चाहे मैं ऑर्गेनिक कैटलिस्ट यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ तब भी दोनों क्रिएट हो रहे हैं, प्रॉब्लम है। तो इसके लिए यहाँ पे जो बनाया गया कि भाई हमें एक चाहिए, एक को करने के लिए यहाँ पे Asymmetric Organocatalyst जो है ये टेक्निक यूज़ की गई। तो ये Asymmetric Organocatalyst का मतलब है कि जो हमें रिक्वायर्ड है वही हमें दोनों में से मिलेगा। अब ऐसा होता क्यों, जैसे यहाँ पे स्ट्रक्चर देखो, लिमोनिन की स्ट्रक्चर है एस आर लिमोनिन। यहाँ पे अगर आप देखोगे, जैसे और सिंपल एग्जांपल, एक हैंड दू, दूसरा हैंड, दोनों मिरर इनेंशियोमर्स हैं, मतलब ये मिरर इमेज है एक दूसरे के, लेकिन ये सुपर इम्पोज नहीं होते, ठीक है, आप इनको सुपर इम्पोज ऐसे नहीं कर सकते। इसी तरह जब दोनों रिएक्शन के अंदर यहाँ पे दो क्रिएट हुए, एक तो एस वाला एक आर वाला, तो यहाँ पे अगर आप देखो सी एच थ्री है, ठीक है, यहाँ पे भी carbon double bond C H two, यहाँ पे भी सी एच टू एच है, सी एच थ्री है, लेकिन दोनों में फ़र्क क्या है? दोनों में फ़र्क ये है, यहाँ पे एच इधर है, यहाँ पे इस साइड पे है, है ना। तो अगर आप दोनों को सुपर इम्पोज करोगे तो ये एग्जैक्टली नहीं होंगे, क्योंकि सी वाला इधर आ जाएगा, सी एच टू ये वाला जो यहाँ पे आ जाएगा। तो अब दोनों अलग अलग टाइप के हैं, ऑल्दो इनका जो मॉलिक्यूल्स का फार्मूला है वो सेम है, लेकिन इनकी रोटेशन अलग है। इसी रोटेशन के बेस के ऊपर यहाँ पे ये लेमन का टेस्ट है और ये ऑरेंज का टेस्ट है, तो हमारी बॉडी जो है वो भी दोनों को अलग अलग परसीव करती है। It means अगर मुझे चाहिए ऑरेंज वाला टेस्ट ही, यहाँ पे दोनों क्रिएट हो रही है, प्रॉब्लम है, इसीलिए मुझे एसिमेट्रिक चाहिए, मतलब जो रिक्वायर्ड है वही चाहिए। उसी के लिए यहाँ पे दोस्तों Nobel Prize दिया गया है, ठीक है जी। अब यहाँ पे इन्होंने क्या किया, discovered using natural compound like amino acid वगैरह, इनको यूज़ किया गया यहाँ पे, ठीक है। तो और Asymmetric कैटालिसिस को यूज़ किया। इसके अलावा और डिटेल में जाने में की कोई ज़रूरत यहाँ पे है नहीं। I think जो भी मैंने आपको रिक्वायर्ड था कि आपको कैटलिस्ट है उसके जो प्रॉपर्टीज़ वो पता होनी चाहिए कितने टाइप के हैं, और इन्होंने ऑर्गेनिक वाला जो बना ऑर्गेनो, उसके बाद Asymmetric ही क्यों है, तो वो भी हमने डिस्कस कर लिया। ठीक है दोस्तों, I hope अगर यहाँ पे क्वेश्चन आया तो इसमें हमारा हो जाएगा मोर देन सफिशिएंट, हमारे पास इन्फॉर्मेशन दोस्तों आ गई है। सो it means कि ये मोर एनवायरमेंटल फ्रेंडली भी रहेगा। So this is all for today दोस्तों, मिलते हैं next time, thank you very much.